जो Bihar का नुकसान हुआ है 2000 करोड़ से ऊपर का, वह जनता दल यूनाइटेड से केंद्र सरकार को रिकवर करना चाहिए। मुंह बांध बांध के इसमें जनता दल यूनाइटेड के कार्यकर्ताओं की भूमिका काफ़ी संदिग्ध है। ये इस भीड़ का फायदा जनता दल यूनाइटेड के कार्यकर्ता लोग उठाए। भारतीय जनता पार्टी को नीचा दिखाने का एक भी अवसर जनता दल यूनाइटेड नहीं छोड़ती है। संजय जायसवाल जी का जो वाजिब प्रश्न था उस पर जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष का जो बयान आया है वह बेहद शर्मनाक है। इनके संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष का जो बयान आया है वह मतलब समझिए कि इनको तो पागल घोषित कर दिया गया है जनता दल यूनाइटेड के तरफ से। उनके बयान से जो लग रहा है कि जनता दल यूनाइटेड कभी भी भारतीय जनता पार्टी को Bihar में स्थिर नहीं रहने देगी। विद्यार्थियों को या आंदोलनकारियों को कह लीजिए या उत्पातियों को कह लीजिए, खुल्लम खुल्ला छूट मिला हुआ था कि आपको जो करना है वो कीजिए। और पूरे Bihar में समझिए कि 2000 करोड़ से ऊपर की संपत्ति जो थी उस उसका नुकसान किया। और Bihar में कानून व्यवस्था किसका था? कौन यहाँ पर गृह मंत्री हैं? Bihar के आदरणीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी हैं और nitish kumar जी एक शब्द नहीं बोलते हैं। विधानसभा के अध्यक्ष अपने क्षेत्र की बात करते हैं जहां साधारण सा एक दरोगा नहीं सुनता है। तो सत्ता में तो हम ये लोग हैं जरूर, लेकिन आपस में सिर्फ फुटव्वल इन लोगों की जारी है। लोकतंत्र में प्रदर्शन करना सबका अधिकार है, लेकिन उपद्रवी हो जाना, उत्पात करना, अपने ही संपत्ति का नुकसान करना, यह कोई भी भारतीय सेना में जाने वाला छात्र नहीं कर सकता है। खुफिया विभाग कहाँ थे? आप गृह मंत्री भी हैं साहब, आपके अधीन आपके आपके सारे खुफिया विभाग हैं, कैसे कह रहे हैं आपके पास कोई इनपुट नहीं था?
अचानक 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 से हुआ था।
आपको अगर मुख्यमंत्री के पद पर बैठाया गया है और आपने अपने पास गृह विभाग रखा है जिसके अधीन ही प्रशासन और खुफिया विभाग आता है, तो सारी जवाबदेही और जिम्मेवारी तब आपकी न है। आप किस पे तब थोपिएगा? आप किस पे थोपिएगा? आप एक आंसू गैस का गोला नहीं चला रहे हैं, किसी को आप मिनिमाइज नहीं कर रहे हैं और लगातार वो उत्पात पे उत्पात करते हुए जा रहे थे। कौन इसकी भरपाई करेगा?
जिनके घर पे हमला हुआ वो कह रहा है राजद के थे।
देखिए, सत्ता में सत्ता में जनता दल यूनाइटेड है।
मतलब मोदी मोदी मोह नहीं खत्म हो रहा मोदी मोह नहीं खत्म हो रहा
नहीं मोदी मोह नहीं नहीं मो, हमारे नेता जब खुद राजनाथ सिंह जी को आईना दिखा रहे हैं कि आपने एक गलत योजना यहाँ पर आपने लाया है, तो इसमें मोदी मोह का कोई बात नहीं है। इसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी के जब एक राष्ट्रीय प्रवक्ता ने एक बयान दे दिया, उस पर भी Bihar में उसी तरीके से हर जगह हर जिले से बवाल की खबर आई और पुलिस मौन की भूमिका में थी।
तो क्या बुलडोजर चलवा दिया जाए?
नहीं, बुलडो
यूपी वाली सरकार चाहते हैं क्या?
यहां तो जरूरत है, यहां जरूरत है, बिल्कुल जरूरत है।
यूपी वाली सरकार। हाँ।
भारतीय जनता पार्टी बड़ी भाई की भूमिका में भी होने के बावजूद जनता दल यूनाइटेड के दबाव में रहती है। पता नहीं कौन सा ऐसा ब्लैकमेल का जो मंत्र है वह जनता दल यूनाइटेड जानती है और भारतीय जनता पार्टी नीचे रहती है। सत्ता की सत्ता की मलाई खाने के लिए अगर मौन रह जाए रह जाएंगे लोग तो आप समझ लीजिए कि Bihar के जो तेरह करोड़ आवाम हैं इनका भविष्य अंधकार में है शशांक जी।
संजय
लेकिन कहीं ना कहीं इस उत्पात के पीछे एक षड्यंत्र का, एक साजिश का बू आ रहा है कि एक सुनियोजित तरीके से जो Bihar में हुआ, एक पैटर्न को आप देखिएगा तो वो Bihar में हुआ।
संजय जायसवाल की बोली बोल रहे हैं।
नहीं, मैं संजय जायसवाल की बोली नहीं बोल रहा हूं, मैं एक आम नागरिक की बोली बोल रहा हूं।
संजय जायसवाल की बोली बोल रहे हैं। नमस्कार, The India Top देख रहे हैं आप और मेरा नाम शशांक पांडे है। अग्निपथ योजना एक ऐसी योजना आई जो पूरे देश में अफरा तफरी का माहौल हो गया, हर तरफ युवा सड़क पर उतर आए। लेकिन इसको लेकर Bihar की राजनीति भी गर्म हो गई है। Bihar में NDA की सरकार है और NDA में दरार पड़ गया है। भाजपा JDU आपस में लड़ रही है अग्निपथ योजना को लेकर। संजय जायसवाल जो है Bihar सरकार के ऊपर आरोप लगा रहे हैं, nitish kumar के ऊपर आरोप लगा रहे हैं और JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष ये कह रहे हैं कि भाजपा के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं वो अपना मानसिक संतुलन खो बैठे हैं। इन तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए लोजपा रामविलास के प्रवक्ता चंदन सिंह हमारे साथ मौजूद हैं, बात करेंगे। क्या लगता है अग्निपथ से Bihar की सरकार गिर जाएगी?
नहीं, देखिए, हम लोग तो शुरू से कहते आ रहे हैं कि देखिए गठबंधन के जो सहयोगी हैं उनके विचार आपस में मिलते नहीं हैं। और जिस तरीके से अभी संजय जायसवाल जी का जो वाजिब प्रश्न था उस पर जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष का जो बयान आया है वह बेहद शर्मनाक है। इनके संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष का जो बयान आया है वह मतलब समझिए कि इनको तो पागल घोषित कर दिया गया है जनता दल यूनाइटेड की तरफ से, उनके बयान से जो लग रहा है।
ये संजय जायसवाल को।
तो हाँ, तो ये तो काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण है। हम लोग तो शुरू से कहते आ रहे हैं शशांक जी, भारतीय जनता पार्टी को कि जनता दल यूनाइटेड कभी भी भारतीय जनता पार्टी को Bihar में स्थिर नहीं रहने देगी। और जिस तरीके से अग्निपथ का विरोध Bihar में हुआ और एक सुनियोजित तरीके से हुआ, ये प्रशासन के लोग मौन की भूमिका में थे, चुपचाप थे, जैसे कि ऊपर से आदेश हो कि आपको कुछ नहीं करना है। विद्यार्थियों को या आंदोलनकारियों को कह लीजिए या उत्पातियों को कह लीजिए, खुल्लम खुल्ला छूट मिला हुआ था कि आपको जो करना है वो कीजिए। उन्होंने ट्रेन को आग लगाई, स्टेशन को निस्तो नाबूद किया, मॉल को लूटा, आमजनों को पीटा, प्राइवेट गाड़ियों को आग लगाया, आप समझिए कि रोड जाम किया और मुंह बांध बांध के इसमें जनता दल यूनाइटेड के कार्यकर्ताओं की भूमिका काफ़ी संदिग्ध है। ये इस भीड़ का फायदा जनता दल यूनाइटेड के कार्यकर्ता लोग उठाए और पूरे Bihar में समझिए कि 2000 करोड़ से ऊपर की संपत्ति जो थी उस उसका नुकसान किया।
जन
एक मध्यम वर्गीय परिवार जो टैक्स पे करता है उसका पैसा को बहाया गया Bihar में। और Bihar में कानून व्यवस्था किसका था? कौन यहाँ पर गृह मंत्री हैं? Bihar के आदरणीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी हैं। और nitish kumar जी एक शब्द नहीं बोलते हैं, एक शब्द नहीं बोलते हैं, शांति की अपील नहीं करते हैं, तो आदमी क्या समझे?
अच्छा, आप एक तरफ कह रहे हैं कि जनता दल यूनाइटेड के कार्यकर्ता मुंह बांध बांध कर इस में थे, तो nitish kumar ही अपनी बदनामी क्यों करवाएंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को नीचा दिखाने का एक भी अवसर जनता दल यूनाइटेड नहीं छोड़ती है।
हम्म।
इन दिनों आप लगातार देखिएगा, वो जनसंख्या नियंत्रण हो या फिर जातिगत जनगणना पे हो, लगातार इनके मतभेद रहे हैं। यहाँ तक कि जातीय जनगणना का भी नाम बदलना पड़ा वह भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में। तो इनके एक दूसरे से विचार नहीं मिलते हैं। अगर आप थोड़ा पीछे जाएंगे तो विधानसभा सत्र के समय विधानसभा अध्यक्ष पर माननीय मुख्यमंत्री जी की टीका टिप्पणी आपको याद होगी किस तरीके से हुई थी। लगातार विधानसभा के अध्यक्ष अपने क्षेत्र की बात करते हैं जहां साधारण सा एक दरोगा नहीं सुनता है। तो सत्ता में तो हम ये लोग हैं जरूर, लेकिन आपस में सिर्फ फुटव्वल इन लोगों की जारी है। केंद्र सरकार एक योजना लाती है अग्निपथ, ठीक है, इसमें खामियां हैं, इसको रद्द कर देना चाहिए या इसमें सुधार की ज़रूरत है, ये एक बहस का विषय हो सकता है। लेकिन Bihar में जिस तरीके से उत्पात हुआ देश में और कहीं नहीं हुआ है। तेलंगाना में एक ट्रेन को जलाया गया, उत्तर प्रदेश में एक बस को जलाया गया, और कहीं बता दीजिए इस तरीके से उत्पात नहीं हुआ। प्रदर्शन करना लोकतंत्र में सबका अधिकार है।
क्योंकि Bihar Bihar से सबसे ज्यादा बच्चे जाते हैं, यूपी के बाद Bihar से ही जाते हैं।
शशांक जी, लोकतंत्र नहीं, देखिए लोकतंत्र में प्रदर्शन करना सबका अधिकार है, लेकिन उपद्रवी हो जाना, उत्पात करना, अपने ही संपत्ति का नुकसान करना, यह कोई भी भारतीय सेना में जाने वाला छात्र नहीं कर सकता है।
हम्म। अच्छा,
वहां डिसिप्लिन सिखाया जाता है, इस तरीके से उग्रवादी बनना नहीं सिखाया जाता है। और देखिए, हमारे नेता आदरणीय चिराग पासवान जी इस पर आदरणीय राजनाथ सिंह जी को पत्र लिखते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस इन्हीं छात्रों के पक्ष में करते हैं और मौन मार्च निकालते हैं राजभवन तक, बिना बोले हुए, कोई एक शब्द का उसमें आवाज़ नहीं है। ये दिखाने का पूरा प्रयत्न करते हैं कि लोकतंत्र में शांतिपूर्वक भी अपनी बात को सही जगह पे पहुंचाया जा सकता है।
जवाब आया पत्र का?
देखिए, पत्र हमने तो अवगत करा दिया है, महामहिम से भी मुलाकात हमारी नहीं हुई। आपको तो पता है कि हमारे संबंध हमारे मुख्यमंत्री से कैसे हैं और सरकार से कैसी है, तो हम तो मुखर होकर अपनी बात कहते हैं। हमारे नेता ने स्पष्ट कहा है कि अग्निपथ योजना में बहुत सारी खामियां हैं, इसको तुरंत वापस लेना चाहिए, लेकिन इसका कतई मतलब ये नहीं है कि उपद्रवियों का हम लोग साथ देते हैं। जो Bihar का नुकसान हुआ है 2000 करोड़ से ऊपर का, वह जनता दल यूनाइटेड से केंद्र सरकार को रिकवर करना चाहिए। इसमें इनका संरक्षण प्राप्त था, सारे उपद्रवियों के तरफ इनका संरक्षण था कि आप जला दीजिए, तोड़ दीजिए, फोड़ दीजिए। मतलब हम लोग तो समझ रहे थे कि हम लोग मतलब एक सिविल वॉर स्टार्ट हो गया है, ये किस तरीके की है। और लगातार Bihar में अपराध नहीं रुक रहे हैं, मुख्यमंत्री का एक भी शब्द नहीं इसमें आना, ये कहीं ना कहीं संदिग्ध लगता है, साजिश लगता है।
फैसला लिया मुख्यमंत्री ने? मुख्यमंत्री ने तो फैसला लिया ना, नेट बंद करवाया, उसके बाद गिरफ्तारियां हो रही है, सीसीटीवी कैमरे चेक किए जा रहे हैं, जो लोग संदिग्ध पाए जा रहे हैं उस पर कार्रवाई हो रही है।
क्या आपके खुफिया विभाग कहाँ थे? आप गृह मंत्री भी हैं साहब, आपके अधीन आपके आपके सारे खुफिया विभाग हैं, कैसे कह रहे हैं?
अचानक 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 से हुआ था।
आपके पास कोई इनपुट नहीं था तब काहे के लिए? तब इसका मतलब कि घर पे बैठकर वो सरकार का वेतन पा रहे हैं, बंद कीजिए वैसे लोगों का सारा सैलरी। जब पुलिस प्रशासन आपके मौन रहेंगे और आपके गठबंधन के बड़े सहयोगी भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय जायसवाल जी के घर पर हमला होता है, उप मुख्यमंत्री रेणु देवी जी के घर पर हमला होता है, उसके उसके बाद भी आप चुप रहते हैं।
और वो लोग और, और वो लोग वो लोग कहते हैं कि राजद के कार्यकर्ता थे, और आप कह रहे हैं JDU के, जिनके घर पे हमला हुआ वो कह रहे हैं राजद के थे।
देखिए, सत्ता में सत्ता में जनता दल यूनाइटेड है।
मतलब मोदी मोदी मोह नहीं खत्म हो रहा, मोदी मोह नहीं खत्म हो रहा है।
नहीं मोदी मो नहीं नहीं मो, हमारे नेता जब खुद राजनाथ सिंह जी को आईना दिखा रहे हैं कि आपने एक गलत योजना यहाँ पर आपने लाया है, तो इसमें मोदी मोह का कोई बात नहीं है। जो गलत है उसको हम लोग गलत कहते हैं, जो चीज़ सही है सही है। आपको अगर मुख्यमंत्री के पद पर बैठाया गया है और आपने अपने पास गृह विभाग रखा है जिसके अधीन ही प्रशासन और खुफिया विभाग आता है, तो सारी जवाबदेही और जिम्मेवारी तब आपकी न है। आप किस पे तब थोपिएगा? आप किस पे थोपिएगा? आप एक आंसू गैस का गोला नहीं चला रहे हैं, किसी को आप मिनिमाइज नहीं कर रहे हैं, और लगातार वो उत्पात पे उत्पात करते हुए जा रहे थे। कौन इसकी भरपाई करेगा? कोई कोई अगर गलत निर्णय अगर गलत निर्णय इसी तरीके नहीं इसी तरीके से इसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी के जब एक राष्ट्रीय प्रवक्ता ने एक बयान दे दिया, उस पर भी Bihar में उसी तरीके से हर जगह हर जिले से बवाल की खबर आई और पुलिस मौन की भूमिका में थी।
शांत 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 तो कराया जा रहा था। नहीं, कल कल जिस तो क्या बुलडोजर चलवा दिया जाए?
नहीं, बुलडो
यूपी वाली सरकार चाहते हैं क्या?
यहाँ तो जरूरत है, यहाँ जरूरत है, बिल्कुल जरूरत है, यहाँ तो जरूरत है।
यूपी वाली सरकार, हाँ।
अपराधियों के मन में भय होना चाहिए।
हम्म।
आपके शहर में, आपके राज्य में अपराध इतना चरम पे फैला है शशांक जी कि लगातार यहाँ पर बैंक डकैती, हत्या, लूट, अपहरण, बलात्कार अपने चरम पर है और प्रशासन के लोग मौन हैं। जहाँ के मुख्यमंत्री और गृह मंत्री मौन की भूमिका में हो, वहाँ तो अराजकता की स्थिति आनी ही है।
मतलब आपकी अगर सरकार आएगी तो बुलडोजर लेके घूमिएगा, बुलडोजर लेके घूमिएगा।
देखिए बिल्कुल, देखिए बिल्कुल, यहाँ युवा जोश से ही Bihar की तरक्की संभव है। यहाँ पर जब नीति आयोग आपको आईना दिखाती है, और देखिए ऐसा नहीं है कि सिर्फ जनता दल यूनाइटेड ही दोषी है, यह भारतीय जनता पार्टी भी यहाँ पर ऋण विहीन है। यहाँ तो बराबर इनको हम लोग चेताने का काम किए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी बड़े, सुनिए नहीं, भारतीय जनता पार्टी बड़ी भाई की भूमिका में भी होने के बावजूद जनता दल यूनाइटेड के दबाव में रहती है।
आपकी सुनती है बात?
पता नहीं कौन सा ऐसा ब्लैकमेल का जो मंत्र है वह जनता दल यूनाइटेड जानती है और भारतीय जनता पार्टी नीचे रहती है। इतनी बड़ी घटना जब इनके प्रदेश अध्यक्ष को पागल की संज्ञा दी जा रही है तो पूरा भारतीय जनता पार्टी मौन है। इसका मतलब कि इनके प्रदेश अध्यक्ष के साथ इनके ना मंत्री हैं, ना विधायक हैं, ना इनके कार्यकर्ता हैं।
वो तो आपस में लड़ रहे हैं। संजय जायसवाल, संजय
सत्ता की सत्ता की मलाई खाने के लिए अगर मौन रह जाए रह जाएंगे लोग तो आप समझ लीजिए कि Bihar के जो तेरह करोड़ आवाम हैं इनका भविष्य अंधकार में है शशांक जी। इसलिए कि जब यह खुद आपस के गठबंधन की लड़ाई को जब यह सतह पर लेते आए हैं तो आप समझ लीजिए कि Bihar के जो तेरह करोड़ आवाम हैं इन इनका हाल समाचार कौन लेगा, यहाँ के बेरोजगारों को रोजगार देने का बात कौन करेगा, एक अच्छा शिक्षा व्यवस्था का बात कौन करेगा।
अग्निपथ योजना आया है ना, बेरोजगारों को रोजगार मिलेगी। दिक्कत क्या है?
देखिए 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 सर,
दिक्कत क्या है? चार सालों में दिक्कत क्या है? चार सालों में अच्छा खासा पैसा मिल रहा है, रिटायरमेंट के दौरान ग्यारह लाख रुपए मिल रहे हैं, दिक्कत क्या है? क्यों विरोध कर रहे हैं? मतलब विरोध इसलिए हो रहा है कि विपक्ष में है कि हाँ हाँ
देखिए मैं मैं पर्सनली मैं जितना अग्निपथ को मैं समझा हूँ, मैं बस इतना ही सरकार से कहूँगा, अगर आप वापस लेना है तो ले लीजिए आप वापस, नहीं तो इसमें एक चीज़ ऐड कर दीजिए कि अग्निपथ के चार साल में जो लोग रिटायरमेंट लेंगे तो हर एक राज्य सरकार के पुलिस बल में उन्हीं की भर्ती होगी, तब उन उनका जो एक भविष्य है वो सुनिश्चित हो जाएगा।
बा, बाकी लोग कहाँ जाएंगे?
और आर्मी से ट्रेनिंग करके आइए ना, वहाँ, वहाँ से आर्मी से जो डिसिप्लिन और ट्रेनिंग आप लीजिएगा वह जीवन भर आपको काम आएगा।
मतलब अब आर्मी में जाएंगे और फिर वहां से ट्रेनिंग करके आ, आर्मी मतलब एक एक नया बात आप बता रहे हैं, आर्मी से ट्रेनिंग, आर्मी के जवान आकर Bihar पुलिस में आएंगे ना?
आप आर्मी के जवान नहीं, चार साल में आप अग्निवीर बन के जब आप बाहर निकलिएगा, चार साल में रिटायरमेंट है ना, तो जब तेईस साल की उम्र में जब आप अग्निवीर बनकर जब आप वहाँ से निकलिएगा तो हर एक राज्य सरकार अपने पुलिस फोर्स में अग्निवीर को ही रखे।
हाँ हाँ हम्म
इससे क्या होगा कि अग्निवीर के भी जो मन में एक उनके भविष्य के प्रति चिंता है वह समाप्त हो जाएगी और ट्रेनिंग का भी खर्च बचेगा और एक सशक्त और मजबूत और डिसिप्लिन वाला अधिकारी आपको, पुलिस अधिकारी राज्य को, राज्य को मिलेगा।
तो आपकी पार्टी का विचार, ये आपके पार्टी का विचार है, व्यक्तिगत विचार है।
नहीं, ये मेरा विचार है, जो मैं, हाँ, जो मेरा विचार है, जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। हमको ऐसा लगता है कि इससे क्या होगा कि हमारे नौजवानों के मन में जो है बेरोजगारी का भय खत्म हो जाएगा और सारा उत्पात देश में जो अभी कहीं अगर हो रहा है वह सब थम जाएगा। लेकिन कहीं ना कहीं इस उत्पात के पीछे एक षड्यंत्र का, एक साजिश का बू आ रहा है कि एक सुनियोजित तरीके से जो Bihar में हुआ, एक पैटर्न को आप देखिएगा तो वो Bihar में हुआ।
अच्छा, संजय जायसवाल की बोली बोल रहे हैं, संजय जायसवाल की बोली बोल रहे हैं।
नहीं, मैं संजय जायसवाल की बोली नहीं बोल रहा हूं, मैं एक आम नागरिक की बोली बोल रहा हूं। जब मैं ये देखता हूं, मैं भी उस दिन रास्ते में था शशांक जी, मैं उस दिन सासाराम में था और जिस तरीके से मुंह पे गमछा बांध कर, नहीं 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 हटाना, मेरे गाड़ी पे झंडा नहीं था, और जिस तरीके से मुंह बांध कर काफ़ी संख्या में लोग थे, ये पहचानना मुश्किल है कि उनकी उम्र की सीमा क्या है, कौन लोग हैं, किसी मतलब आपराधिक गिरोह से हैं या वाकई में छात्र हैं या कोई उपद्रवी तत्व हैं।
गाड़ी पर झंडा था ये हटाना पड़ गया।
क्योंकि देखिए, जो लोग सेना में जाना चाहते हैं, मैं यह मानता हूँ, मेरा व्यक्तिगत यही विचार है, वह कभी भी उत्पाती नहीं हो सकते हैं। इसलिए कि सेना में डिसिप्लिन और मातृभक्ति, देश के प्रति जो एक, एक भाव होता है, उससे कोई भी अपने देश की संपत्ति का ऐसे नुकसान नहीं कर सकता है।
अच्छा, आखिरी सवाल कर लेते हैं। संजय जायसवाल आरोप लगाते हैं Bihar सरकार के ऊपर, JDU के ऊपर, Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar के ऊपर आरोप लगाते हैं और थोड़ी देर बाद राष्ट्रीय अध्यक्ष का बयान आता है, JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष, और उसी की थोड़ी देर बाद Bihar के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद का भी बयान आता है और कहते, कहते हैं कि Bihar सरकार अच्छा काम कर रही है प्रशासन के मामले में। आपस में मतभेद है क्या?
बिल्कुल आपस में मतभेद है। देखिए, संजय जायसवाल जी ने जो प्रश्न उठाए हैं, बड़ा वाजिब प्रश्न है, कोई भी उठाएगा, नहीं कोई भी उठाएगा।
तो उन्हीं के पार्टी के लोग उस पर, उन्हीं के उन्हीं के पार्टी के लोग उस पर शक कर रहे हैं।
शशांक जी, शशांक जी, मैं आपके न्यूज ऑफिस में बैठा हूँ, अगर बाहर में कुछ उत्पाती अगर तोड़ रहे हों और जस्ट बगल में अगर पुलिसकर्मी भी मौन हो, तो ये प्रश्न उठाना वाजिब है कि आखिर प्रशासन के लोग को किसका निर्देश था कि आपको कोई एक्शन नहीं लेना है, ये कैसे संभव है? तो लेकिन भारतीय जनता पार्टी के भी अंदर खाने में आपसी कलह होगी, तभी उनके डिप्टी सीएम इस तरह का बयान दे रहे हैं। नहीं तो पूरा Bihar और देश, देश में जो छवि आपके राज्य की गई है वह मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि वो अच्छी नहीं गई है। यहाँ पर नेतृत्व जब तक नहीं बदलेगा शशांक जी, मैं विपक्ष में हूँ इसलिए नहीं कह रहा हूँ, इसलिए कि Bihar की जो छवि लगातार जा रही है, जहाँ गरीबी से लोग फांसी लगा ले रहे हैं, बच्चा आपके पढ़ाई के पूरा सिस्टम पे सवाल उठा दे रहा है, लगातार Bihar में मतलब समझिए कि पूरे Bihar की सबसे बड़ी लूट Patna में हो जाती है और मुख्यमंत्री कभी भी कोई वाजिब बात नहीं करते हैं, मुद्दे की बात नहीं करते हैं, रोजगार की बात नहीं करते हैं, कितना रोजगार उन्होंने दिया है वो उसकी बात नहीं करते हैं। बीपीएससी जैसे प्रतिष्ठित एग्जाम का भी प्रश्न पत्र लीक कर जाता है और उस मामले को रफा दफा करने के लिए किस तरीके से Bihar पुलिस का इस्तेमाल किया जाता है, किसी बड़ी एजेंसी को नहीं दिया जा सकता है, नहीं दिया जाता है। तो ये बहुत शंका पैदा करते हैं, क्योंकि हम लोग का जो भविष्य है, पूरे Bihar का ही भविष्य है, वह अधर में है।
चलिए, तो पूरे Bihar का भविष्य घर में है। तो अब देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि अग्निपथ योजना आई, केंद्र सरकार ने इसे, इस योजना को लाया, उसके बाद पूरे Bihar में अफरा तफरी का माहौल हो गया। पूरे Bihar के युवा जो हैं, छात्र जो हैं, वो सड़कों पर उतर गए और चौदह से अधिक ट्रेन को आग के हवाले कर दिया।
तो सिर्फ Bihar में, सिर्फ Bihar, सिर्फ Bihar में ये एक पैटर्न है और सारे जितने भी नुकसान हुआ है, जितना नुकसान हुआ है, उसकी भरपाई जनता दल यूनाइटेड से करनी चाहिए केंद्र सरकार को।
सिर्फ Bihar में चौदह ट्रेन जला है। बिल्कुल जी, बिल्कुल। हम्म हम्म जनता दल यूनाइटेड,
ये सत्ता में है, इनके संरक्षण में हुआ है, लेकिन भाजपा का चल कहाँ रहा है?
भाजपा भी सत्ता में,
ये तो ऋण विहीन यहाँ पड़े हुए हैं।
हाँ,
यहाँ तो मतलब समझिए कि इनका दांत निकाल दिया गया है, बिना दांत के यहाँ।
तो जब सतहत्तर विधायक के साथ कैसे खड़े हैं?
ये तो, ये तो बहुत बड़ा प्रश्न है। आप लोग पूछिएगा कि सत्ता से क्यों नहीं बाहर निकल आते हैं जब कुछ कर नहीं पा रहे हैं।
हम्म
आ, सत्ता मोह में आप पड़े हुए हैं, आपको तो गठबंधन से बाहर निकलना चाहिए।
सत्ता मोह नहीं खत्म हो रहा।
क्योंकि देखिए, आप सत्ता में रहने के बाद भी Bihar में हिंसा रोक नहीं पाए।
चलिए, तो Bihar में हिंसा नहीं रोक पाए हैं। और जिस तरीके से आप सुन रहे थे लोजपा रामविलास के प्रवक्ता चंदन सिंह को, इन्होंने साफ तौर पर कहा है कि Bihar में जो भी नुकसान हुआ है वो केंद्र सरकार JDU से वसूले, क्योंकि JDU दोषी है, क्योंकि वही सत्ता में है और उन्हीं के इशारे पर ये सब कुछ हुआ है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहें The India Top.